नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा हाजिर हूं आप सभी के सामने आपके अपने YouTube channel Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं देव उठनी एकादशी पर आपकी राशि के अनुसार आप क्या उपाय करें जिससे आपको बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर सफलता मिल जाए। 8 नवंबर 2019 को देव एकादशी, देव उठनी एकादशी जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण और कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की जो एकादशी बहुत ही ज़्यादा महत्व है इस एकादशी का, क्योंकि देव उठनी एकादशी को मांगलिक कार्य करने का महत्व होता है और यहाँ से आप मांगलिक कार्य आप स्टार्ट कर सकते हैं। tulsivivah का भी बहुत एक अपना महत्व होता है देव एकादशी को। तो देव उठनी एकादशी मतलब देवों के उठने का समय, और भगवान विष्णु इस दिन नींद से जागते हैं और भगवान विष्णु के नींद से जागने पर आप किस प्रकार से उन्हें प्रसन्न करके किस प्रकार से अपने जीवन में सफलताएं और खुशियां ला सकते हैं, इसके लिए मैं आपको आपकी राशि के अनुसार कुछ उपाय बताऊंगा जिसे करने से आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पर लाभ मिलेगा। तो आइए दोस्तों बात करते हैं कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी की, जिसे देव एकादशी, देव उठनी एकादशी भी कहा जाता है। शुभ मुहूर्त क्या है? तो सुबह साढ़े ग्यारह बजे से लेके और सवा बारह बजे तक जो है वो बहुत ही ज़्यादा शुभ मुहूर्त है देव एकादशी के दिन पूजा करने का। अब देव उठनी एकादशी के दिन राशि के अनुसार क्या पूजा करें इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। मेष राशि वालों के लिए सबसे पहले बात करेंगे कि मेष राशि वाले ऐसा क्या करें जिससे वो भगवान विष्णु को यहाँ पर प्रसन्न कर सकते हैं, देवी लक्ष्मी को प्रसन्न कर, कर सकते हैं। और शुक्रवार का जो दिन पड़ रहा है देव एकादशी का, इस दिन आप किस प्रकार से अपने दुखों से छुटकारा पा सकते हैं। मेष राशि के जातक भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए एक घी का दीपक जरूर जलाएं और इस घी के दीपक को सिंदूर का टीका अवश्य लगाएं। भगवान विष्णु की प्रतिमा की आ, साफ सफाई करके पूजा के लिए घी का दीपक जलाएं और घी के दीपक को सिंदूर का लाल टीका अवश्य लगाएं और ओम भगवते ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का 108 बार आप जाप करें। आप देखिएगा कि अगर आपके जीवन में नौकरी संबंधी कोई भी परेशानियां यहाँ पर आ रही है तो आपको उनसे छुटकारा अवश्य मिलेगा। वृषभ राशि वालों के लिए बात करें, दूसरी राशि वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले देव एकादशी, देव उठनी एकादशी के दिन ऐसा क्या उपाय करें विष्णु भगवान को प्रसन्न करने के लिए, तो वृषभ राशि के जो भी जातक हैं वो उन्हें विष्णु भगवान को मा, माखन का भोग यहाँ पर अवश्य लगाना चाहिए। माखन का भोग लगाने से वो भगवान विष्णु को प्रसन्न कर सकते हैं और इस प्रकार से उनके जीवन में सुख और सुविधाओं की प्राप्ति यहाँ पर अवश्य होती है। अब बात करते हैं मिथुन राशि वाले देव एकादशी, देव उठनी एकादशी को क्या ऐसा उपाय करें कि वो भगवान विष्णु को प्रसन्न कर सकते हैं। तो मिथुन राशि वाले जातक यहाँ पर भगवान विष्णु को पीले रंग के पुष्प अर्पित करें, पीले रंग के पुष्प अर्पित करें, पीला वस्त्र धारण करें तथा भगवान विष्णु को हल्दी का टीका ज़रूर लगाएं। ऐसा करने से सरकारी क्षेत्रों में चली आ रही जितनी भी बाधाएं हैं, जितनी भी प्रॉब्लम है, सरकारी नौकरी नहीं मिल पा रही, सरकार से लाभ नहीं मिल पा रहा है, सारी समस्याएं यहाँ पर आपकी खत्म हो जाएगी। अब बात करते हैं अगली राशि कर्क राशि के बारे में। कर्क राशि वाले दूध और हल्दी से निर्मित चीज़ का, लाइक दूध में हल्दी मिला के उस दूध से भगवान विष्णु का अभिषेक करें, भगवान विष्णु को स्नान स्नान कराएं, तो इससे उन्हें मानसिक शांति यहाँ पर मिलेगी और मानसिक शांति मिलने से भगवान विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त होगा तथा उनकी सुख समृद्धि पाने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। कर्क राशि के बाद बात करते हैं सिंह राशि के जातक। सिंह राशि वाले ऐसा क्या उपाय करें जिससे वो भगवान विष्णु को यहाँ पर प्रसन्न कर सकते हैं। सिंह राशि वाले जो जातक हैं, भगवान विष्णु को मीठा अर्पित करें, मीठे का भोग लगाएं और मीठे में सबसे शुद्ध सबसे मीठा गुड़ का अगर वो भोग लगाते हैं तो गुड़ का भोग लगाने से उन्हें बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलेगा। सवा किलो गुड़ का अगर आप किसी भी मंदिर में जाके, विष्णु भगवान के मंदिर में जाके, विष्णु भगवान और लक्ष्मी जी के मंदिर में जाके सवा किलो गुड़ का आप भोग लगा देते हैं तो उसके बाद उस उस गुड़ को गरीबों में वितरित कर देते हैं, लोगों को प्रसाद के रूप में बांट देते हैं, तो आपके व्यापार में, आपकी नौकरी में, आपके बिजनेस में किसी भी प्रकार की कोई समस्या आ रही है तो वो यहाँ पर ज़रूर समाप्त हो जाएगी। अब बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वाले ऐसा क्या करें, तो कन्या राशि वाले भगवान विष्णु को तुलसी अर्पित करें, तुलसी के जल का अभिषेक करें, तुलसी अर्पित करें। भगवान विष्णु को तुलसी बहुत ही ज़्यादा प्रिय होती है और तुलसी का भोग लगाने से भगवान विष्णु के का आशीर्वाद उन्हें प्राप्त होगा तो सारी मनोकामनाएं उनकी पूरी होगी। कन्या राशि के बाद अब बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि वाले ऐसा क्या करें जिससे भगवान विष्णु को वो प्रसन्न कर सकते हैं। तो तुला राशि वाले अगर आप अपनी जीवन में बहुत ही ज़्यादा परेशानियों से घिरे हुए हैं तो भगवान विष्णु की जो मूर्ति होगी या जो भगवान विष्णु का जो भी तस्वीर है उस पर आप मुल्तानी मिट्टी का लेप करें। मुल्तानी मिट्टी का लेप अगर आप करते हैं उनकी तस्वीर पर, तो ऐसा करने से आपको अपनी परेशानियों से जल्द छुटकारा मिलेगा और आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी खुशियां प्राप्त करने में। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए कि वृश्चिक राशि वाले ऐसा क्या करें, तो वृश्चिक राशि वाले भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए दही और शहद का स्नान कराएं। दही और शहद का स्नान कराने के बाद भगवान विष्णु को पीले फूल फूल अर्पित करें। ऐसा करने से उन्हें क्रोध में शांति मिलेगी, मानसिक संतुलन बना रहेगा तथा भगवान विष्णु का आशीर्वाद अच्छे से प्राप्त होगा।
वृश्चिक राशि के बाद अब बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि वाले जातक क्या करें तो धनु राशि वाले जातक भगवान विष्णु को पीले रंग की मिठाई का भोग लगाएं। पीले रंग के किसी भी मिष्ठान का, मीठे पदार्थ का आप भोग लगाएं। पीला हलवा बना सकते हैं, पीले रंग केसर की खीर हम बोल सकते हैं यहाँ पर, या पीले लड्डू हो सकते हैं, पीला कुछ भी आप भगवान विष्णु को भोग लगाएं। ऐसा करने से बृहस्पति देव का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा तथा साथ ही साथ कोई भी परेशानी अगर आपके जीवन में आ रही है तो वो यहाँ पर समाप्त हो जाएगी। अब बात करते हैं मकर राशि वाले। मकर राशि वाले ऐसा क्या उपाय करें कि वो भगवान विष्णु को यहाँ पर प्रसन्न कर सकते हैं? तो भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए मकर राशि वाले लौंग और इलायची वाला पान चढ़ाएं। लौंग और इलायची वाला पान स्पेशल आप बनवा के भगवान विष्णु को चढ़ा सकते हैं। इससे आपको शनि से अगर कोई भी पीड़ा है आपके जीवन में तो वो आपकी समाप्त हो जाएगी तथा दुखों से आपको शांति मिलेगी। जो लोग आपको परेशान कर रहे हैं उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा सहयोग मिलेगा। कुंभ राशि वाले जातक क्या करें कि भगवान विष्णु को वो प्रसन्न कर पाएं? तो देव उठनी एकादशी को कुंभ राशि के जातक जो हैं भगवान विष्णु के चरणों में विद्या यंत्र स्थापित करें और विद्या यंत्र स्थापित करने के बाद विद्या यंत्र की पूजा करें। और यदि आप ऐसा करते हैं तो विद्या के ग्रहण करने में आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलता है और कहीं ना कहीं एजुकेशन फील्ड में अगर आपको कोई दिक्कत है तो वो आपकी ज़रूर ख़त्म होती है तथा आपका जो दिमाग है वो बहुत यहाँ पर अच्छा चलना स्टार्ट हो जाता है। अब अंतिम राशि की बात करते हैं मीन राशि के जातकों के लिए कि मीन राशि वाले जातक ऐसा क्या करें कि भगवान विष्णु को वो प्रसन्न कर सकते हैं। मीन राशि वाले जातक जो हैं भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए यहाँ पर हल्दी का भोग लगाएं, हल्दी से भगवान विष्णु का अभिषेक करें तथा केसर वाली खीर का भोग आप यहाँ पर अवश्य लगाएं। ऐसा करने से आर्थिक परेशानी अगर आपके जीवन में आ रही है तो वो आपकी समाप्त हो जाएगी तथा कोई भी परेशानी अगर आपकी है तो वो आपकी खत्म होगी और आपको भगवान विष्णु का आशीर्वाद यहाँ पर प्राप्त होगा। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपकी राशि के अनुसार जो जो मैंने उपाय बताया उससे आपको काफ़ी मदद मिलेगी और भगवान विष्णु को आप प्रसन्न करेंगे तथा अपने जीवन में खुशियाँ प्राप्त करेंगे। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको पहुंचाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाभ उठा पाएँ। इसके अलावा फ्रेंड्स, मैंने कुछ उपायों के लिए एक अलग सी वीडियो बनाया है, उसके लिए आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं और वहाँ से आप वो वाला वीडियो भी देख सकते हैं। धन्यवाद।